Hello students, welcome to my YouTube channel maths idol. Myself doctor kavita gupta। बच्चों, आज मैं आपको एक नई चीज़ पढ़ा रही हूँ, that is the standard representation of a vector space with respect to the basis. तो क्या है ये चीज़, देखते हैं बेटा। देखिए, आपके पास है कि कोई भी एक vector space है वी, जो कि फाइनाइट डायमेंशनल है, ठीक है। सपोज कर लिया कि एन डायमेंशनल है, यानी कि उसके basis में एन एलिमेंट्स हैं और बीटा उसका basis है, ठीक है। तो उसकी standard representation of V with respect to beta क्या चीज होगी, ये एक मैपिंग होगी उस vector space से फील्ड के ऊपर, ठीक है। अब vector space V के अंदर जो basis के अंदर जितने एलिमेंट होंगे ना, जैसे ये एन डायमेंशनल है तो इधर आपको जो लेना है ना मैपिंग एफ एन लेनी है, ठीक है। तो मतलब जितनी इसकी dimension है उतना ही फील्ड के ऊपर आपको ये लिखना है एफ एन। और इस मैपिंग को हम लिखेंगे फाई बीटा, मतलब विद रिस्पेक्ट टू बीटा निकाल रहे हो तो फाई बीटा लिखेंगे। और इसको डिफाइन कैसे करेंगे, देखो फाई बीटा, we का कोई भी एक एलिमेंट लोगे, that is suppose x is the element of V, और एफ एन क्या हो जाएगा, इस एक्स का coordinate vector with respect to the basis B beta. तो एक्स का कोऑर्डिनेट वेक्टर कैसे मिलेगा, जब आप एक्स को linear combination of the elements of beta बनाएंगे तो जो स्केलर्स मिलेंगे उसको आप कॉलम वाइज अरेंज कर देंगे तो वो बन जाएगा उसका कोऑर्डिनेट वेक्टर, ये आप जानते हैं। तो ये होती है हमारी स्टैंडर्ड रिप्रेजेंटेशन। डेफिनेशन से इतना अच्छे से क्लियर नहीं होगा कि एग्जाम्पल देख लीजिए। मान लीजिए आपका vector space are square है, और तो आर स्क्वायर है तो उसका स्टैंडर्ड ordered basis क्या होगा, वन जीरो जीरो वन। ये मेरा बीटा एक basis है। मैंने दो basis के ऊपर मैं दो क्वेश्चन कराऊंगी, इसलिए दूसरा basis मैंने गामा ले लिया वन टू और थ्री फोर, ठीक है। और एक्स जो मुझे दिया हुआ है element of the vector space, तो आर स्क्वायर का कोई भी एलिमेंट ऑर्डर्ड पेयर फॉर्म का होगा, वो मुझे दिया हुआ है वन कॉमा माइनस टू। तो मुझे निकालना है फाइव बीटा एक्स और फाइव गामा एक्स। तो पहले फाइव बीटा एक्स निकाल लें, सेम तरीके से फाइव गामा एक्स भी निकल जाएगा। तो आपको पता है फाइव बीटा एक मैपिंग है, मैपिंग है आपकी vector space से। आप किस पे जाएंगे, आप आर स्क्वायर पे जाएंगे, ठीक है। तो हमारा phi beta x is equal to आपका दे रखा है एक्स बीटा, इसी तरीके से हमें डिफाइन करना था। तो मेरा एक्स क्या दे रखा है वन कॉमा माइनस टू, मुझे निकालना है this coordinate vector of x with respect to beta. Coordinate vector के लिए आपको जो basis दे रखा है उसके एलिमेंट्स का लीनियर कॉम्बिनेशन बनाना है। तो बीटा के पास दो एलिमेंट है वन जीरो और जीरो वन, तो उसके लीनियर कॉम्बिनेशन के लिए मुझे दो ही स्केलर चाहिए होंगे जो मैंने ए और बी ले लिए, और दोनों के दोनों आपके जो है <clears throat> उसका लीनियर कॉम्बिनेशन बना के हमने किससे इक्वेट कर दिया, जो भी मेरा एक्स था। तो मुझे ए और बी की वैल्यू मिल गई, तो कोऑर्डिनेट वेक्टर मिल गया मुझे बीटा का वन कॉमा माइनस टू, वन और माइनस टू, जिसको मैंने कॉलम वाइज प्लेस कर दिया, तो ये मेरा एक्स बीटा बन गया, ठीक है बच्चों। तो मुझे क्या निकालना था, मुझे फाइव बीटा एक्स निकालना था जो कि एक्स बीटा के बराबर था, तो मेरा वही आंसर आ गया, तो यही बन गया मेरा फाइव बीटा एक्स। ठीक है, अब आ जाइए नेक्स्ट, फाइव गामा एक्स निकालना है, अब कुछ नहीं करना आपको, गामा एक्स निकालना है तो गामा के एलिमेंट्स का लीनियर कॉम्बिनेशन बना देंगे। तो लीनियर कॉम्बिनेशन गामा के ये एलिमेंट है वन टू और थ्री फोर, तो दो एलिमेंट है तो दो स्केलर ले लिए, उनका लीनियर कॉम्बिनेशन बना लिया, उसको किसके साथ इक्वेट कर देंगे, एक्स के साथ, क्योंकि एक्स का ही कोऑर्डिनेट वेक्टर हम निकालने जा रहे हैं। सॉल्व करके हमें ए और बी मिल गए, तो इससे हमें उसका कोऑर्डिनेट वेक्टर मिल गया, तो ये मेरा फाइव गामा एक्स बन गया। ठीक है बच्चों, सबको समझ आ गया यहाँ तक। नेक्स्ट क्लास के अंदर मिलेंगे बेटा, आपको थ्योरम 2.21 कराती हूँ और साथ में इसका एक एग्जाम्पल कराती हूँ। ठीक है बच्चों, तो टिल then बच्चों पढ़ाई करते रहें, ऑल द बेस्ट।